जय श्री गणेश। ओम नमः शिवाय, जय माता रानी, जय भैरवनाथ। दर्शकों, आपका हार्दिक स्वागत है आपका अपना चैनल Shiv Shakti Matrchhay Parivar में। दर्शकों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपका कोई सवाल है तो आप जो है हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या कमेंट्स बॉक्स पे पूछ सकते हैं। और कुंडली विश्लेषण, कुंडली अध्ययन करवाने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। नंबर है नब्बे बारह पिचानवे सत्रह सत्तावन, यानी नब्बे बारह पिचानवे सत्रह सत्तावन। आज का विषय है कर्क लगन के बारे में कि कर्क लगन के लोग कौन सा स्टोन, कौन सा रतन धारण करें जो उनके लिए बहुत ज्यादा बेस्ट हो और जो उनके भाग्य को, विद्या को, संतान को, यानी कि सर्व कल्याण उनका हो और भाग्योदय हो। तो कर्क लगन के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कर्क लगन में कि कर्क लगन जहां पे आपकी कुंडली वहां पर यहाँ लिखा होगा आपका चार नंबर, यानी कि चार नंबर आपका लिखा होगा। जहां चार नंबर लिखा होगा तो ये हो गया आपका कर्क लगन। कर्क लगन के स्वामी कौन होते हैं? कर्क लगन के जो स्वामी होते हैं वो होते हैं चंद्रदेव। और जो यहाँ पे लगा तो कर्क के लगन के जो लग्नेश हैं वो भी चंद्रदेव हैं और स्वामी भी चंद्रदेव हैं, क्योंकि जो लग्नेश होता है वो ही कुंडली का सबसे मेन मालिक होता है। आप लगन को मजबूत करने के लिए, लगन को मजबूत करने का मतलब आपको अपना शरीर मजबूत करना, मस्तिष्क मजबूत करना है, ठीक है, और सही डिसीजन लेना है, स्वास्थ्य को मजबूत करना है और हर प्रकार से पूरे जीवन को सही मार्गदर्शन पर डालना है। तो उसके लिए सबसे पहला स्टोन आता है लग्नेश को मजबूत करने के लिए कि आप मोती रतन धारण करें। मोती रतन सीधे हाथ की छोटी उंगली के अंदर, यहाँ पर सीधे हाथ की छोटी उंगली के अंदर चांदी में मोती रतन धारण करें। उसके बाद में दूसरी बात करते हैं पंचमेश की। तो पंचमेश में देखिए यहाँ पर लिखा है आठ नंबर, यहाँ पे आठ नंबर राशि आती है, यानी वृश्चिक राशि आती है। वृश्चिक राशि के जो स्वामी होते हैं वो मंगलदेव होते हैं। और यहाँ पर मंगलदेव के पास, जैसे आप जानते हो कि कालपुरुष कुंडली के अनुसार, कालपुरुष के अनुसार उनके पास दो दो राशि प्राप्त है, यानी कि एक आठ नंबर और दूसरी आपकी एक नंबर। यानी कि यहाँ पर जो पंचमेश है वो कर्मेश भी है, यानी दसवें भाव के भी स्वामी है। तो अगर आप जो पंचमेश को मजबूत करते हो तो ये भी मजबूत हो जाते हैं। तो यहाँ पर आप जो है पंचमेश का स्टोन मूंगा धारण कर सकते हैं, क्योंकि पंचमेश जो आठ नंबर राशि है उसके स्वामी कौन है? मंगलदेव। यहाँ पर हम पंचमेश को मजबूत करने के लिए मूंगा धारण करते हैं। जैसे आप मूंगा धारण करेंगे तो वैसे ही आपका कर्म स्थान भी मजबूत हो जाएगा। फिर उसके बाद में बात करते हैं कुंडली के अंदर भाग्येश की, ठीक है। तो यहाँ पर भाग्य में जो राशि आ रही है वो आ रही है बारह नंबर, यानी बारह नंबर राशि आ रही है, यानी कि मीन राशि आ रही है। और मीन राशि के जो स्वामी कौन है वो आपके हैं देवगुरु बृहस्पति जी। तो देवगुरु बृहस्पति को मजबूत करने से क्या है, आपका भाग्य मजबूत होगा। लेकिन यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति के पास चूंकि दो राशि है, तो एक तो भाग्य में राशि आएगी बारह नंबर और उससे पहले छठे घर में राशि आ गई, यानी यहाँ पर आपकी धनु राशि आ गई। तो धनु जैसे ही आप इनको मज़बूत करते हो, भाग्य को मज़बूत करते हो तो छठा भाव जैसे आप जानते हो रोग ऋण शत्रुओं का होता है। तो जब भाग्य को मज़बूत करते हो तो आपके भाग्य के चलते रोग ऋण शत्रु जो है वो शांत हो जाते हैं और आपको शत्रुओं से भी लाभ प्राप्त होता है। तो आप भाग्य को मज़बूत करने के लिए देवगुरु बृहस्पति का स्टोन आप पीला पुखराज धारण कर सकते हैं। अब उसके बाद हम बात करते हैं कि कुंडली के अनुसार आपको कौन सा कवच पहनना चाहिए कि मान लिया आपने मोती भी धारण कर रखा है और मान लिया आपने मूँगा भी धारण कर रखा है, पीला पुखराज भी धारण कर रखा है, लेकिन क्या कारण है कि जो है आपका भाग्य साथ नहीं दे रहा है? तो कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा जो प्रारब्ध होता है उसमें जो निगेटिव ऊर्जाएँ होती हैं वो इतनी ज़्यादा होती हैं या निगेटिव प्रभाव इतने ज़्यादा होते हैं, नकारात्मक प्रभाव इतने ज़्यादा होते हैं कि हम जो है स्टोन पहनने के बाद में भी आगे नहीं बढ़ पाते हैं। तो ऐसे में हमें क्या करना होता है कि हमें कवच को धारण करना होता है और कवच के संग में अपने इष्ट आराध्य और मुख्य आराधक देवती देवताओं का साथ पकड़ना होता है। तो हमें क्या है, उनके संग में अगर आप कवच को धारण करना चाहते हैं तो कवच आप यहाँ धारण कर सकते हैं, शिव शक्ति अर्धनारीश्वर कवच आप धारण कर सकते हैं। यानी कि माँ पार्वती के संग में भगवान शिव का जो अर्धनारी स्वरूप है, अर्धनारीश्वर स्वरूप है, उसका जो कवच है, ठीक है, उस कवच को आप धारण करें स्टोन के संग में तो आपकी कुंडली का, आपके भाग्य का, आपके पंचमेश का, आपके कर्मेश का, आपका लग्नेश का बल बढ़ जाएगा और आपका काम बहुत तेज़ी से बनने लगेंगे, आप आगे बढ़ जाएँगे। अब आ जाती है बात कि कर्क लगन में मुख्य आराधना किन की करना चाहिए जिससे आपको विशेष प्रकार का लाभ प्राप्त हो। देखो कर्क लगन में यहाँ पर चार नंबर राशि आ रही है, चार नंबर के स्वामी जो है वो चंद्रदेव है और चंद्रदेव के जो इष्ट आराध्य हैं वो भगवान शिव हैं। तो मुख्य रूप से आप भगवान शिव की आराधना कर सकते हैं। उसके बाद में भाग्य में जो राशि आ रही है वो मीन राशि आ रही है और रोग ऋण शत्रु के स्थान पे, क्योंकि देखो ये एक ऐसा स्थान होता है जिसको अगर हम शांत कर लेते हैं तो ना हमें रोग आता है, ना ऋण आता है, ना शत्रु आता है, ठीक है। और अगर आपकी प्रारब्ध में ऐसा है तो वो कम हो जाते हैं या मेरा मानना है शांत हो जाते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि भाग्य को मजबूत करने के लिए और छठे हाउस को मजबूत करने के लिए आप जो है भगवान विष्णु, भगवान शिव के संग में आप विष्णु जी की भी सेवा कर सकते हैं। उसके बाद में आपके पंचमेश और दसमेश यानी कर्मेश और पंचमेश दोनों के जो स्वामी हैं वो आपके हैं मंगल देव, ठीक है। और मंगल देव को मुख्य रूप से अपने अनुकूल करना, उनके लिए भगवान हनुमत बाबा की पूजा सर्वश्रेष्ठ मानी गई है, तो आप हनुमान जी की पूजा कर सकते हैं। अब देखते हैं, ये तो मुख्य आराधना आप कर सकते हो, बाकी भैया सीधी सी बात है कि जिसका जहाँ दिल लगता है व्यक्ति उसी देवी देवता की पूजा करना अपना फर्ज समझता है, कर्म समझता है, प्रेम समझता है। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात आपको और बताना चाहूंगा कि इस जो कुंडली के अनुसार जो आपके इष्ट आराध मुख्य देवता बनते हैं वो आपके बनते हैं हनुमान बाबा, यानी कि इष्ट राज, यानी कि कुंडली के पंचम भाव से देखा जाता है, क्योंकि देखो यही हमारे विद्या का भाव है, यही हमारे इष्ट का भाव माना जाता है, ठीक है। बहुत सारे ज्योतिषों का मत बारहवां भाव भी माना जाता है, लेकिन मैं पंचमेश मानता हूँ कि यही हमारी विद्या का भाव, यही हमारे इष्ट का भाव है, यही हमारी जीवन के योजना का भाव होता है और यही हमारे संतान का भाव होता है। यानी कि पूरी 99.
नाइन परसेंट जो कुंडली है वो यहाँ पे आके टिक जाती है। अगर हम इसको स्ट्रांग कर लेते हैं तो सभी चीजों हमारी समय पे होती चली जाती हैं। तो ये था एक छोटा सा कुंडली विश्लेषण कर्क लगन वालों के लिए। अगर कर्क लगन में आपकी कोई कुंडली है, आपकी आपकी कुंडली आपके परिवार में किसी कुंडली है, तो आप कुंडली का विश्लेषण अध्ययन जरूर कर पाएं। अगर आप कोई भी ज्योतिष से संबंधित समस्या का समाधान चाहते हैं तो हमारा ये जो नंबर है, दोबारा से मैं बोलने जा रहा हूँ, नब्बे बारह पचानवे सत्रह सत्तावन पे आप संपर्क कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओम नमः शिवाय, जय माता रानी, जय भैरवनाथ। आपका समय शुभ हो।